नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सर्दी खांसी को हल्के में नहीं लेने का निर्देश। राज्य भर के सभी निजी व सरकारी अस्पतालों के ओपीडी में पहुंचने वाले सांस के गंभीर रोगियों के साथ सर्दी खांसी के मरीजों की कोविड जांच की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्तों को अस्पतालों में पहुंचने वाले इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी और गंभीर तीव्र श्वसन संक्रमण के मरीजों की गहन निगरानी करते हुए आरटीपीसीआर जांच करने का निर्देश दिया। साथ ही ओपीडी में पहुंचने वाले उन सभी मरीजों की हर दिन आईडीएसपी की रिपोर्ट भी देने को कहा है। उन्होंने कहा है कि श्वसन तंत्र के सभी मरीजों की एवं इन्फ्लुएंजा के मरीजों की कोविड जांच कराई जाएगी। सभी जिलों के डिस्ट्रिक्ट सर्विलांस अफसर को इसके लिए जिम्मेदार बनाया गया है। डीएसओ अस्पतालों के ओपीडी में पहुंचने वाले मरीजों के डेटा का विश्लेषण करेंगे एवं आरटीपीसीआर जांच के लिए रेफर भी करेंगे। Jharkhand के बयानेबाज नेताओं के विवादित बयान ने बटोरी सुर्खियां। Jharkhand में इस साल 2022 में कई नेता अपने बयानों की वजह से सुर्खियों में हैं। ऐसे नेताओं में भारतीय जनता पार्टी के सत्येंद्र तिवारी, कांग्रेस के नेता बंधु तिर्की, जलेश्वर महतो, इरफान अंसारी और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के हफीजुल हसन और बसंत सोरेन शामिल हैं। इनमें से किसी ने अजीबोगरीब बयान दिया तो किसी ने अपने विरोधी को परोक्ष रूप से धमकी दी। बता दें, हेमंत सोरेन सरकार के मंत्री हफीजुल हसन ने गढ़वा में विवादित बयान दिया है। गढ़वा में हिंदू मुस्लिम समन्वय समिति गढ़वा के बैनर तले इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया था। Jharkhand सरकार के कल्याण मंत्री हफीजुल हसन भी इसमें शरीक हुए थे। उन्होंने विवादित बयान दे दिया, कहा हमारा 20 फीसदी तो आपका 80 फीसदी घर बंद होगा। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के साथ इस वीडियो में कार्यक्रम शामिल हुए थे। Ranchi में कोरोना वैक्सीनेशन के लिए बयालीस सेंटर तैयार। कोरोना के संभावित संक्रमण को देखते हुए Ranchi जिला प्रशासन ने टीकाकरण की रफ्तार को तेज करने का प्रयास शुरू कर दिया है। Ranchi जिला स्वास्थ्य विभाग ने शहर में टीकाकरण के बयालीस सेंटर बनाए हैं। यहां 18 प्लस के लिए बूस्टर डोज के साथ कोरोना वैक्सीन की पहली और दूसरी डोज लगाई जाएगी। बता दें, कोविशील्ड और कोर्बीवैक्स की उपलब्धता नहीं होने के कारण टीका केंद्र पर सिर्फ कोवैक्सीन ही दिया जाएगा। सोमवार को सबसे ज़्यादा टीके की डोज सीसीएल में 400 और मोराबादी के फुटबॉल स्टेडियम में 300 टीके की डोज उपलब्ध कराई गई है। Ranchi जिले के ग्रामीण इलाके में कोरोना टीकाकरण को लेकर 14 सेंटर बनाए गए हैं। 15 से 17 साल के किशोर यहां टीकाकरण ले सकते हैं। 28 दिसंबर से Ranchi के मोराबादी में लगेगा खादी मेला। राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का आयोजन 28 दिसंबर से 8 जनवरी तक Ranchi के मोराबादी मैदान में किया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इसका उद्घाटन 28 दिसंबर की शाम चार बजे करेंगे। बता दें, पहले दिन प्रवेश निःशुल्क है। कुल आठ सेक्शन में 320 स्लॉट लगाए जाएंगे। इसमें खादी और सरस से जुड़े स्टॉल रहेंगे। यह जानकारी Jharkhand राज्य खादी एवं ग्राम उद्योग बोर्ड के सीईओ राखाल चंद्र बेसरा ने दी। Ranchi में 28 दिसंबर से खादी मेला लगने जा रहा है, ये 8 जनवरी तक लगेगा।
Jharkhand, बिहार और उड़ीसा में सैंपल की एक साथ होगी जीनोम सीक्वेंसिंग। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन बी एफ सात को लेकर संशय की स्थिति उत्पन्न हो गई है। वहीं राज्य सरकार की भी चिंता बढ़ गई है। सबसे बड़ी समस्या नए वेरिएंट की पहचान करने में आ रही है। बता दें, पर्याप्त सैंपल के अभाव में राज्य में जीनोम मशीन होते हुए भी जांच नहीं हो पा रही। ऐसी स्थिति में राज्य सरकार नई व्यवस्था के प्रयास में जुटी है। इसके तहत Jharkhand, बिहार और उड़ीसा के स्वास्थ्य विभागों के बीच सामंजस्य स्थापित किया जाएगा। तीनों राज्यों के पास जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन है, लेकिन सैंपल नहीं। ऐसे में जो राज्य जांच के लिए तैयार होगा, वहां पर अन्य दो राज्यों के सैंपल भेजे जाएंगे, वहां पर जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जाएगी। वहीं नए वेरिएंट की पहचान होने पर उसके हिसाब से निर्देश जारी किया जाएगा। Jharkhand में ठंड से राहत, लेकिन बढ़ेगी कनकनी। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल गया है, इस कारण ठंड से लोगों को राहत मिल रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो दक्षिणी पश्चिमी हवाओं के कारण लोगों को ठंड से राहत मिल रही है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 27 दिसंबर से पलामू प्रमंडल से मौसम का मिजाज फिर बदलना शुरू होगा। वहीं 28 से रांची और आसपास के जिलों में तापमान गिरना शुरू होगा। इसी तरह फिर कनकनी बढ़ेगी। Jharkhand के सभी जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। दक्षिण पश्चिम हवाओं के कारण ठंड से लोगों को राहत मिल रही है। चार दिनों में राजधानी का न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस चढ़ गया। यही वजह है कि पहले की अपेक्षा लोगों को ठंड से राहत मिल रही है। नगर निकाय चुनाव में विलंब होने पर Jharkhand को आर्थिक नुकसान। Jharkhand में नगर निकायों को चुनाव नहीं होने से राज्य सरकार को आर्थिक नुकसान हो सकता है। चुनाव कराने में हो रही विलंब के कारण पंद्रहवें वित्त आयोग की मदद से वंचित होना पड़ सकता है। बता दें, शहरी निकायों के विकास के लिए आयोग से लगभग सोलह सौ करोड़ रुपए पर Jharkhand का दावा है, लेकिन तय समय पर चुनाव नहीं होने से वित्तीय आयोग द्वारा मिलने वाली सहायता पर रोक लगाई जा सकती है। संविधान अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में स्पष्ट बताया गया है कि राज्यों में स्थानीय निकाय कई कारणों से कमजोर और अप्रभावी हो गए हैं। इन कारणों में नियमित चुनाव कराने में विफलता और लंबे समय पर शक्तियों व कार्यों में अपर्याप्त हस्तांतरण शामिल है। गिरिडीह में गरम माड़ फेंकने से महिला झुलसी। गिरिडीह जिले के देवरी में एक बच्चा द्वारा घर के आंगन में जूठा फेंक दिए जाने को लेकर पारिवारिक विवाद हुआ। विवाद इस कदर बढ़ गया कि बड़ी गोतनी मालती देवी ने मंझली गोतनी मंजू देवी के शरीर पर गरम माड़ उधेड़ दिया। इससे महिला झुलस गई है। देवरी के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में इसका इलाज चल रहा है। इस मामले में पीड़ित महिला ने थाने में शिकायत दर्ज कराई है। बिरसा मुंडा पार्क में एक दिन में एक लाख साठ हजार कमाई। नौ वर्ष के स्वागत के लिए बिरसा मुंडा पार्क तैयार है। इस बार अप्रत्याशित तौर पर पर्यटकों की संख्या बढ़ने की संभावना है। रविवार को क्रिसमस डे के अवसर पर यहां तीन हजार से अधिक पर्यटक पहुंचे। आगे पर्यटकों की भीड़ को देखते हुए नगर निगम ने विशेष तैयारी की है। बिरसा मुंडा पार्क सभी आयु वर्ग के लोगों को आकर्षित करता है। बता दें, इक्कीस एकड़ में फैले पार्क में आकर्षण झूले, हरियाली, पेड़ पौधे, खिलौना, ट्रेन, बच्चों के लिए विभिन्न सवारी, कैंटीन और विभिन्न प्रजातियों के पौधे हैं। आठ लेन सड़क भी लगभग बन चुकी है।
नियोजन नीति विवाद पर सरजू राय का बड़ा बयान। हाई कोर्ट द्वारा रद्द कर दी गई Jharkhand की नियोजन नीति को लेकर जारी विवाद पर वरिष्ठ विधायक सरजू राय ने प्रतिक्रिया दी है। सरजू राय ने नियोजन नीति को लेकर कहा है कि यूपी और बिहार का काल्पनिक दुश्मन खड़ा करने से काम नहीं चलेगा। संविधान सम्मत नियोजन नीति बनाने की बात करते हुए सरजू राय ने कहा है कि विज्ञापन निकालिए और बहाली कीजिए। गौरतलब है कि Hemant सरकार द्वारा बनाई गई नियोजन नीति को Jharkhand हाई कोर्ट ने असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया। नियोजन नीति को लेकर Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र काफी हंगामेदार रहा। नियोजन नीति पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच कई बार टकराव भी हुआ। लोहरदगा गैंग रेप पर भड़के बाबूलाल मरांडी। लोहरदगा में युवती के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को लेकर राज्य सरकार चौतरफा घिर गई है। विपक्ष ने फिर से राज्य की Hemant सरकार को महिला सुरक्षा के मसले पर घेरा। बीजेपी ने आरोप लगाया है कि सरकार महिला सुरक्षा के मोर्चे पर विफल साबित हुई है। बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा है कि महिलाओं के खिलाफ अपराध नहीं थम रहा है, लेकिन प्रदेश के मुखिया भाषणबाजी में व्यस्त हैं। उन्होंने कहा है कि राज्य में कानून का खौफ खत्म हो गया है। ओपीएस विकल्प का शपथ पत्र 31 दिसंबर तक जमा करें। ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ उठाने के लिए सभी अफसर कर्मियों को 31 दिसंबर तक अपना अपना विकल्प का शपथ पत्र जमा करा देना होगा। ऐसा नहीं करने पर वे इस स्कीम का लाभ नहीं उठा सकेंगे। भविष्य निधि निदेशालय वित्त विभाग ने एक बार फिर से इसको लेकर सभी विभागाध्यक्ष, विभागीय सचिव, आयुक्त, उपायुक्त एवं कोषागार अफसरों को पत्र लिखा है। निदेशक संजीव कुमार बेसरा ने इसे लेकर सभी को पत्र भेज दिया है। सभी को लिखे पत्र में कहा गया है कि वित्त विभाग के संकल्प के अनुसार 1 दिसंबर 2004 के बाद नियुक्त कर्मियों को पुराने पेंशन योजना में शामिल कराने संबंधी नियुक्ति प्राधिकार विभाग द्वारा सुस्पष्ट आदेश के बाद ही ऐसे कर्मियों के लिए सामान्य भविष्य निधि लेखा संख्या का आवंटन के लिए ऑनलाइन कार्रवाई की जानी है। Jharkhand के सरकारी अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट के रिसाव, पचासी लाख से बना प्लांट बेकार। चीन समेत कई देशों में कोरोना के कोहराम से भारत भी अलर्ट मोड में है। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भी कहा है कि Jharkhand सरकार पूरी तरह से अलर्ट है। सरकार के दावे से इतर अभी व्यवस्था दुरुस्त नहीं दिख रही। न तो ऑक्सीजन का समुचित प्रबंधन हुआ है और न ही पर्याप्त संख्या में बेड का इंतजाम किया गया है। बता दें, कोरोना रिटर्न के बीच पश्चिमी सिंहभूम के चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल में डीएमएफटी फंड से बने ऑक्सीजन प्लांट में रिसाव हो रहा है। पचासी लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपये की लागत से वर्ष 2021 में बने ऑक्सीजन प्लांट से अब तक एक बार भी ऑक्सीजन का उत्पादन नहीं हुआ है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.